हेलो दोस्तों, Village Barbies में आप सभी का स्वागत है। यहाँ सोनम और चिंकी अपने स्कूल जा रही हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। अरे चलो चलो सोनम जल्दी चलो, देखो कोई भी नहीं दिख रहा है, लगता है सब लोग पहुंच गए स्कूल, आज हमारा लेट हो जाएगा। अरे नहीं चिंकी, मैं टाइम देख कर आई हूँ, अभी तो बहुत ही टाइम बाकी है। अच्छा ठीक है, चलो चलते हैं। अरे अरे रुको, अरे नहीं चिंकी, हम तो अपना पोएम याद करना ही भूल गए। अरे अरे हाँ, टीचर जी ने तो बोला था पोएम लर्न करके आना है। अरे चिंकी देखो ना, कल तो हम दोनों खेलने में ही रह गए, याद ही नहीं रहा कि पोएम याद करना है। अरे हाँ सोनम, सब तुम्हारी गलती है, तुम हमेशा मुझे फंसा कर रखती हो, तुम्हारी वजह से मेरा भी पोएम याद नहीं हुआ। अब तो टीचर जी हमें बहुत ही डांटेंगी। अरे चिंकी तुम ऐसा मत बोलो, ठीक है ना, चलो चलो चलते हैं जल्दी से। अरे नहीं, अब तो हम वापस भी नहीं जा सकते हैं। और यहाँ दोनों स्कूल पहुँच जाती हैं। अरे चिंकी जल्दी आओ। अरे ये क्या, देखो तो पूरी क्लास भरी हुई है, सब लोग आ गए हैं। लगता है सबका पोएम याद है, सिर्फ मेरा ही और चिंकी का नहीं याद है। अरे सोनम तुम कितना जल्दी जल्दी चलती हो, चलो चलो बैठते हैं, पहला वाला बेंच खाली है। अरे हाँ चलो बैठते हैं, मैं खिड़की के पास बैठूंगी। अरे नहीं मैं बैठूंगी, चलो मैं बैठ जाती हूँ। आज तो लगता है मार हम खा कर ही रहेंगे टीचर जी के हाथ से। हाँ सोनम तुम सही बोल रही हो, देखो ना हमने पोएम भी नहीं याद किया, हम कितने गंदे बच्चे हैं, खेलने में ही अपना टाइम पूरा खत्म कर दिया। और यहाँ पर सारे बच्चे आ चुके हैं। अरे मिंकी तुम्हारा पोएम याद हुआ क्या जो मिस ने बोला था कल याद करने के लिए? मेरा तो याद है, पता है मैं कल रात भर बैठ के अपना पोएम याद की। अब बताओ भी मिंकी, तुम्हारा पोएम याद हुआ कि नहीं? मुझे तो लगता है क्लास में सबका पोएम याद होगा, वरना मिस के डर से कौन नहीं याद करके आया होगा, है ना? <laughs> अरे हाँ मुनमुन, मेरा पोएम याद है। देखो देखो सोनम और चिंकी भी आ गई हैं, चलो उनसे भी पूछते हैं उनका पोएम याद है कि नहीं। अरे सोनम सुनो सुनो, तुम्हारा पोएम याद है क्या? तुम याद करके आई हो? अरे कौन बुला रहा है? हाँ हाँ बोलो मिंकी। पोएम? हाँ वो तो याद है मेरा पोएम, मैंने याद किया है ना, तुम चिंता क्यों करती हो मेरा? अरे सोनम तुम कितनी गंदी हो, तुमने तो बोला था कि तुम्हारा भी पोएम याद नहीं है और तुम याद करके आई हो और मुझसे झूठ बोल रही थी ना, तुम बहुत ही ज्यादा बुरी हो। अरे चिंकी ओवर एक्टिंग मत करो, मेरा भी पोएम याद नहीं है, लेकिन देखो वो लोग पूछ रहे तो बताना ही पड़ेगा ना, वरना वो सीधे सीधे मुझको बता देंगे कि इनका पोएम याद नहीं है। अरे हाँ सोनम तुम सही बोल रही हो, लेकिन देखो तो जरा राहुल कैसे गायब है, वो अभी तक नहीं आया, लगता है उसका पोएम भी याद नहीं था, कितना डरपोक है। <laughs> अरे हाँ चिंकी तुम सही बोल रही हो, राहुल तो एक नंबर का डरपोक है। देखो हम तो आ गए, हमारा याद नहीं है फिर भी। अरे लेकिन टीचर जी कहाँ रह गई, आज इतना देर क्यों कर रही हैं?
अरे अरे देखो चिंकी, टीचर जी आ रही हैं, उनके हाथ में देखो कितना बड़ा स्टिक है। अरे नहीं देखना, उसी से टीचर जी हमको मारने वाली है आज। दोस्तों चुप हो जाओ, टीचर जी आ रही हैं क्लास के अंदर। अरे हाँ हाँ चलो चुप बैठ जाओ, टीचर जी आ रही हैं, टीचर जी आ रही हैं। और यहाँ पर सारे बच्चे साइलेंट हो जाते हैं और फिर तभी टीचर जी क्लास के अंदर आ जाती हैं। गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो तुम सब? अरे वाह, कितने प्यारे दिख रहे हो तुम सब सुबह सुबह। <laughs> चलो चलो बच्चों सब चुप हो जाओ, इतनी बातें क्यों कर रहे हो तुम सब, साइलेंट हो जाओ। और यहाँ टीचर जी क्लास में आते ही सारे बच्चों को चुप करा रही होती हैं। चुप हो जाओ बच्चों, चुप हो जाओ। Good morning, good morning Good morning.
Good morning, teacher.
अरे हाँ हाँ बच्चों, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। सब लोग आ गए हैं ना क्लास में, कोई एब्सेंट तो नहीं है ना आज? आप सबको पता है ना आज मैं तुम सबका पोएम याद लेने वाली हूँ, सबको कंपलसरी आना था। अरे टीचर जी अभी राहुल नहीं आया है, वो शायद आज छुट्टी मारने वाला है। अरे हाँ राहुल तो दिख ही नहीं रहा अपने सीट पर, ये राहुल बिना कैसे छुट्टी मारा उसे तो मैं कल बताऊंगी। अच्छा ठीक है बच्चों, आप सब बैठ जाओ अच्छे से, ठीक है ना, मैं जा रही हूँ अटेंडेंस लेने के लिए। और यहाँ टीचर जी प्रेजेंटी लेने के लिए बैठ जाती हैं। Roll number one Chinki present teacher, roll number two Munmun present teacher, roll number three Minki present teacher, Neha present teacher, Arushi present teacher, Sonam बेटा तुम आई हो? हाँ टीचर जी मैं प्रेजेंट हूँ। और आखिरी राहुल
प्रेजेंट टीचर जी, प्रेजेंट, मैं प्रेजेंट हूँ। अरे टीचर जी मैं प्रेजेंट हूँ, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं थोड़ा सा लेट हो गया, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं आ गया हूँ, मेरी प्रेजेंटी डाल दीजिए आप।
अरे राहुल तुम इतने लेट क्यों आए हो? तुम्हें पता है ना लेट आने में पनिशमेंट मिलता है, अब तुम्हें भी पनिशमेंट मिलेगा, ठीक है ना? चलो यहाँ पर आओ।
अरे अरे क्या मुझे पनिशमेंट मिलेगी क्या? अरे लेकिन टीचर जी मेरी कोई गलती नहीं है, वो तो वो तो हाँ हाँ मैं रिक्शा ढूंढ रहा था लेकिन रिक्शा मिला ही नहीं जल्दी, इसीलिए मेरा लेट हो गया, मुझे माफ़ कर दीजिए टीचर जी, मुझे मत मारिए।
अरे अरे राहुल इतना झूठ क्यों बोल रहे हो तुम? तुम्हारा घर तो पास में ही है ना, तो तुम्हें रिक्शे की क्या जरूरत है? एक तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी, झूठ भी बोलते हो मुझसे।
अरे टीचर जी मुझे माफ़ कर दीजिए, अब मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मुझे तो पता ही नहीं था कि आपको पता है मेरा घर यहीं पर है।
हाँ हाँ राहुल मुझे सब कुछ पता है। अच्छा रुको, अभी तुम्हें पनिशमेंट मिलेगी, चलो स्टिक खाओ।
अच्छा ठीक है टीचर जी, मुझे माफ़ कर दीजिए, अब मैं कभी भी झूठ नहीं बोलूँगा। ओह अरे कितना जोर से मारती हैं। अरे पूरे क्लास के सामने मेरी बेइज्जती हो गई, सब मुझे ही देख रहे हैं, सब लोग हंस रहे होंगे मेरे ऊपर। चलो मैं जाकर बैठ जाता हूँ जल्दी से, मेरी आज बहुत ही बुरी बेइज्जती हुई।
और फिर राहुल अपने प्लेस पर बैठ जाता है। <laughs> देखो चिंकी बेचारा राहुल है, कितना लेट आया है, टीचर जी ने उसे कितना मारा, <laughs> मुझे तो बहुत ही हंसी आ रही है। बेचारा राहुल, <laughs> टीचर जी ने मारा उसे, मजा ही आ गया। <laughs>
अरे ये क्या, सब लोग तो मुझ पर ही हंस रहे हैं। अरे टीचर जी देखिए ना, सारे बच्चे मेरे ऊपर हंस रहे हैं, कुछ बोलिए आप उन्हें जल्दी से।
अरे अरे कौन हंसा है, सब चुप हो जाओ वरना मैं उसे भी मारूंगी, ठीक है ना, कोई नहीं हंसेगा।
अच्छा तो ठीक है बच्चों, मैंने सबको पोएम लर्न करने के लिए बोला था, सबने किया है ना? मैं सबका याद लेने वाली हूँ, ठीक है ना? जिसका नहीं याद रहेगा उसे बहुत ही ज्यादा मारने वाली हूँ, मैंने कल ही बताया था सबको। अरे चिंकी देखो, टीचर जी तो बहुत ही गुस्से में लग रही हैं, आज तो हम नहीं बचेंगे, टीचर जी मैं बहुत ही मारने वाली हैं। टीचर जी का डंडा देखा कि तुमने कितना मोटा है, और अभी अभी राहुल ने मार खाया है, बेचारे को कितना जोर से लगा होगा, अभी तक उसका हाथ दर्द कर रहा होगा, हमें कैसे भी करके बचना होगा। अरे सोनम, लेकिन अब मैं क्या बोलूं, मेरा भी तो याद नहीं है, हम दोनों आज मार खा के ही रहेंगे, हमें कोई नहीं बचा सकता है। <laughs> अरे चिंकी, मुझे बहुत ही अच्छा आइडिया आया है। <laughs> चलो एक काम करते हैं, हम बाथरूम के बहाने चले जाते हैं यहाँ से, फिर जब टीचर जी सबका लर्न ले लेंगी ना तो हम वापस आ जाएंगे। <laughs> किसी को भी नहीं पता चलेगा और हम बच भी जाएंगे।
अरे ये क्या, मेरा भी पोएम याद नहीं है, लगता है टीचर जी के हाथों से फिर से मार खाऊंगा। अरे नहीं, मुझे याद कर लेना चाहिए था पोएम, मैं भी ना।
हाँ हाँ टीचर जी, मेरा तो पूरा पोएम याद है, आप पहले मेरा ही ले लीजिए। अरे हाँ हाँ टीचर, मेरा भी एकदम अच्छे से याद है, आप मेरा भी ले लीजिए। अरे अरे टीचर जी सुनिए ना, हमें बाथरूम जाना है, हम जाए क्या? बहुत ही जोर से आई है। हाँ हाँ टीचर जी, हम थोड़ी देर में आ जाएंगे, जाए क्या जल्दी से, और जल्दी से आ जाएंगे। अरे तुम दोनों भी ना, अच्छा ठीक है जाओ, लेकिन जल्दी से आ जाना, ज़्यादा टाइम मत लगाना, जाते हो तो वहाँ पर टाइम पास करते रहते हो, जल्दी आना ठीक है ना, चलो जाओ। ठीक है टीचर जी। देखा चिंकी, हमारा प्लान कामयाब हो गया। <laughs> चलो चलो चलते हैं। अरे हुआ मुनमुन, तुम्हारा तो बहुत ही अच्छे से याद है पोयम। <laughs> अच्छा चलो अब मिंकी तुम सुनाओ। ठीक है teacher. Rain on the green grass, rain on the tree, rain on the house top but not on me. अरे वाह मुनमुन बेटा, तुमने तो बहुत ही अच्छे से पोयम याद किया है। <laughs> सारे बच्चों को पोयम याद है। अच्छा ठीक है राहुल, अब तुम्हारी बारी, चलो सुनाओ जल्दी से, याद तो किया है ना तुमने पोयम?
अरे अरे टीचर जी, मेरा याद नहीं है, मुझे माफ कर दीजिए।
अरे अरे राहुल तुम भी ना, माफी नहीं मिलेगी अब तुम्हें स्टिक मिलेंगे फिर से। चलो राहुल अपना हाथ दो।
अरे अरे लेकिन टीचर जी अभी तो आपने मुझे मारा था।
अरे वो तो तुम्हारा लेट होने की वजह से मारा था, चलो अब हाथ आगे करो।
अच्छा अच्छा ठीक है टीचर जी, पर धीरे से मारिएगा।
चलो राहुल हाथ आगे करो।
अच्छा ठीक है। आ अरे टीचर जी कितना जोर से मारती हैं आप, कितना जोर से मारा।
अच्छा ठीक है, लगभग सारे हो गए, सबका पोएम याद था सिर्फ राहुल को छोड़कर।
अरे टीचर जी ने कितना जोर से मारा। अरे अरे चिंकी और सोनम तो बाकी है। अरे टीचर जी रुकिए रुकिए, चिंकी और सोनम बाकी है अभी, उनका पोएम नहीं याद लिया है आपने।
अरे हाँ, वो दोनों तो कब का गई थी बाथरूम, अभी तक नहीं आई क्या? अरे राहुल जल्दी जाओ और उन दोनों को बुला कर लाओ, ठीक है ना?
अरे हाँ हाँ टीचर जी, अभी जाता हूँ और उन्हें बुला कर लाता हूँ।
ये बोलकर राहुल वहां से चला जाता है।
देखिए टीचर जी, मैं सबको बुला कर ले आया हूँ, ये सब तो आने का नाम ही नहीं ले रही थी, वहीं पर खड़ी होकर टाइम पास कर रही थी, बोल रही थी मैं नहीं आऊंगा, वो तो कैसे भी करके मैं इन्हें लेकर आया हूँ। अरे चिंकी देखो राहुल कितना गंदा है, उसकी वजह से हम फंस गए।
अरे हाँ सोनम तुम सही बोल रही हो, आज तो हम मार खा के ही रहेंगे। अरे हाँ तुम दोनों मार खा के ही रहोगी, मैं भी खाया फिर तुमको भी खाना पड़ेगा। <laughs>
अरे देखो ना चिंकी, राहुल कितना गंदा है, उसने हमें फंसा दिया। अरे तुम दोनों क्या बातें कर रही हो, तुम दोनों मुझसे झूठ बोलकर गई ना। अरे हम तो फंस गए। अरे टीचर जी हमें माफ कर दीजिए, हमारा पोएम याद नहीं था इसलिए हमने ऐसा किया, अगली बार से ऐसा नहीं करेंगे, है ना चिंकी बोलो। अरे हाँ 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 टीचर जी, अगली बार से हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। हाँ वो सब ठीक है, लेकिन चलो हाथ आगे करो, तुम दोनों का पोएम नहीं याद है। अरे अरे टीचर जी धीरे से मारिए। ओह कितना जोर से मारती हैं टीचर जी, हमें माफ कर दीजिए, अगली बार से हम याद करके आएंगे। सोनम तुम्हें पता है ना कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए, चलो अब हाथ आगे करो। सॉरी टीचर जी मुझे माफ कर दीजिए, अगली बार ऐसा नहीं करूंगी, चलो मैं जाती हूँ। दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this video.